मेरे चैनल chatkara corner vlog पे आप सबका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ सोयाबीन की बड़ी और आलू की चटकारेदार सब्जी। अगर आपने मेरे इस तरीके से इस सब्जी को बना लिया तो पड़ोसी भी कहेंगे कि आज तो घर में आपने ज़रूर नॉनवेज ही बनाया है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बनाना स्टार्ट करते हैं। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिलता रहे। तो चलिए सबसे पहले हमने ये आधा घंटा पहले करीब गुनगुने पानी में बड़ियों को भिगो दिया था। पानी मैंने जितनी बड़ियाँ डूब जाए उतना डालकर और इसे भिगो दिया था और ढककर आधा घंटा के लिए मैंने रख दिया। तो ये देखिए, ये सूखी सूखी सी इस तरह से बढ़िया हो गई है। इसके बाद आप इसे छलनी में डालकर और पानी निकाल दीजिए और प्रेस करने के बाद भी जो बड़ियों में पानी रह जाए उसे भी निकाल दीजिएगा, ताकि आगे इसका कारण मैं आपको बताऊंगी कि किस कारण से ये करना है। और इस तरह से नाइफ़ में हम टमाटर लगाकर और टमाटर को सेक लेंगे, छिलका उतार लेंगे। तेल गरम करने के बाद उसमें मैंने ये जीरा और थोड़ी सी राई डाल दी है। ये दोनों अच्छे से तड़क चुके हैं। अब मैं इसमें डाल दूंगी एक बड़े साइज का प्याज। प्याज को भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और साथ में ही इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी एक मिनट फ्राई करने के बाद में इसमें हल्दी और थोड़ा सा नमक। नमक एक बार मैं पहले थोड़ा ही डाल रही हूँ, बाकी फिर बाद में डालूँगी। इसका कारण भी मैं आपको बाद में बताऊँगी आगे वीडियो में। और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज को हमें एकदम बढ़िया सा क्रिस्पी फ्राई होने तक कर, करना है। और उसके साथ मैं आलू भी फ्राई कर लूँगी ताकि आलू भी बढ़िया से हमारे एकदम पक जाएं, क्योंकि बढ़िया पहले से पकी हुई है तो आलू को बाद में अगर हम डालेंगे तो फिर पकाने की ज़रूरत ज़्यादा होगी। साथ में ही हम ये करेंगे, ये जो हमने टमाटर को सेक कर रखा हुआ था इसे भी हम छिलका उतार कर और बिल्कुल बारीक एकदम काट लेंगे इस तरह से। और ये आलू पकने के बाद करीब आठ से दस मिनट लो फ्लेम पर प्याज और आलू होने के बाद तैयार, और उसके बाद में हम ये इसे टमाटर को डालेंगे। तो ये टमाटर डालने के बाद हम इसमें मसाले डाल देते हैं। ये दो चम्मच करीब मैं डाल दूँगी धनिया पाउडर, उसके बाद मैं ये डाल दूँगी लाल मिर्च पाउडर। और लाल मिर्च पाउडर पाउडर वगैरह आप अपना जितना तीखा खाते हैं या फीका खाते हैं उस हिसाब से भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने डेढ़ चम्मच लाल मिर्च डाली है। और साथ में ही मैंने इसमें एक चम्मच लहसुन और अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट भी डाला था, वो एडिट हो नहीं पाया वीडियो में, तो आप ये सब्ज़ी बनाएं तो वो भी ऐड कर लीजिएगा। और ये पानी थोड़ा थोड़ा डालने के बाद इस तरह से एकदम ऑयल रिलीज हो चुका है और ये बढ़िया सा खुशबू आ रही है इस सब्ज़ी के अंदर। तो ये अच्छे से मसाला पकने के बाद में मैं इसमें डाल दूँगी एक सीक्रेट, ये है मगज का पाउडर, जो जिसकी रेसिपी मैंने घर पे ही तैयार करके और चैनल पे भी अपलोड की हुई है, आप देख सकते हैं चैनल पे। ये डालने के बाद टेस्ट सब्जी का और चार गुना बढ़ जाता है। साथ में ही डाल दूँगी मैं घर का तैयार किया हुआ गरम मसाला और कस्तूरी मेथी।
इसे भी हम थोड़ा सा मिक्स करने के बाद ये डाल देंगे। जो सोयाबीन की बड़ी मैंने गर्म पानी में भिगो कर रखी थी उसको, और उसके साथ ही ये मैं अब पानी डाल रही हूँ। इस सोयाबीन की बड़ी का पानी मैंने थोड़ा सा प्रेस करके या निचोड़ कर इसे निकाल दिया था, इसलिए मैंने निकाला ताकि जो हम पानी अब बाद में ये मसाले में पकेगी तो जो मसाला है इसके अंदर एकदम अच्छे से बढ़िया से सेट हो जाए। अगर पानी पहले से बड़ियों के अंदर रहेगा तो फिर ये बड़ियाँ अंदर से फीकी फीकी सी रहेंगी, क्योंकि इसमें पहले से पानी होता है तो मसाले को ये ऑब्जर्व नहीं कर पाती है। साथ में मैं ये नमक और ऐड कर दूँगी, क्योंकि पहले मैंने प्याज के अंदर नमक थोड़ा सा ही डाला था और उसके बाद में थोड़ा सा पानी डालकर अब हम इसे एक से दो मिनट तक फुल फ्लेम पर और अच्छे से मिक्स और कर लेंगे। और उसके बाद में हम इसे थोड़ा सा पानी और डालने के बाद में ढक कर, और ज़्यादा हमें पकाने की आवश्यकता नहीं है, बस आलू पकने की ही हमें वेट करना है। तो अब हम इसे ढक देंगे और आलू को पकने तक करीब दो से तीन मिनट और पका लेंगे। वैसे आलू तेल में फ्राई हुए हुए हैं तो जल्दी ही पक जाएंगे। तो ये देखिए बढ़िया सी हमारी सब्जी एकदम तैयार सी है, आलू भी एकदम बढ़िया से पक गए हैं और बड़ी तो पहले से गर्म पानी में भिगोई हुई थी। ये देखिए चटकारेदार लाजवाब सी चिकन और मटन को भी टक्कर देने वाली ये हमारी सोयाबीन की बड़ी की सब्जी बनकर तैयार है। अगर ये मेरे तरीके से आपने इस सब्जी को बना लिया तो आप दो की जगह 4रोटी ही खाएंगे। तो ये देखिए देखने से ही आ रहा है ना मुंह में पानी। तो चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you for watching, take care, bye bye.